जय माता दी। मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि मेरे पास कई लोगों के ऐसे कमेंट थे कि मैं इस टॉपिक पर वीडियो बनाऊं। तो जो हमारा आज का टॉपिक है ये आम समस्या बनता जा रहा है। बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम रहती है और मेरी एक वीडियो पर कल भी एक कमेंट था कि उनकी मिसेज को ये प्रॉब्लम रहती है, शाम के समय उनके शरीर में दाने, खुजली पड़ जा होती है और चकत्ते पड़ जाते हैं और धूप के संपर्क में आते ही वो सब अपने आप से ठीक हो जाते हैं। तो देखिए, ये तो जो आपने सिम्टम्स बताए हैं तो सीधा सा इशारा करता है कि उनको किसी भी ठंडी या बादी चीज़ से एलर्जी है, जो कि धूप की गर्माहट के कारण अपने आप से दब जाता है। तो जैसे कि आपने बताया शाम के समय होता है और धूप के संपर्क में आने से ख़त्म हो जाता है। तो अभी क्योंकि मैंने उनको देखा नहीं है, वरना अगर मैं देखती तो उनको तुरंत मैं बता देती। और अभी ऐसे जो आपने सिम्टम्स बताया उसके आधार पे मैं आपको इस वीडियो में बहुत कुछ बता रही हूँ और बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ें हैं ये, सौ परसेंट इनका असर होगा और फ़ायदा होगा। तो देखिए, जो जिस तरीके से आपने बताया शाम के समय, तो यानी कि उनको किसी चीज़ से एलर्जी, तो एलर्जी तो खाने की चीज़ से भी हो सकती है, किसी चीज़ को लगाने से भी हो सकती है और कपड़ों से भी हो सकती है या पॉल्यूशन से भी हो सकती है। तो सबसे पहले थोड़ा सा आप ये जानने की कोशिश करिए कि कोई ऐसी चीज़ तो नहीं है जो कि वो पहले नहीं पसंद करती थी, अचानक उन्होंने खाना शुरू कर दिया है, तो उससे उनको एलर्जी हो सकती है। या कोई ऐसा बॉडी लोशन या क्रीम या कोई ऐसा तेल तो नहीं है जो कि इससे पहले उन्होंने यूज नहीं करा और अभी अचानक उन्होंने यूज करना शुरू कर दिया है, तो वो भी उसका कारण हो सकता है, क्योंकि हर चीज़ हर किसी को सूट नहीं करती। उसके अलावा किसी ऐसी जगह पर वो इवनिंग वॉक के लिए तो नहीं जाती हैं जहाँ पर शाम के समय छोटे-छोटे कोई मच्छर होते हों या कीड़े मकोड़े, जैसे कि शाम के समय बहुत बारीक बारीक ऐसे मच्छर उड़ते रहते हैं जो कि हमें नज़र नहीं आते और हमारे शरीर पर बैठ ही अगर जाते हैं, केवल बैठ जाते हैं और उनका पानी लग जाता है तो भी शरीर के ऊपर एलर्जी हो जाती है। तो अगर इस तरह की कोई दिक्कतें हैं तो उनसे थोड़ा सा बचने की कोशिश करिए। उसके अलावा कोई ऐसा नया साबुन तो यूज नहीं करने लग गई जो इससे पहले उन्होंने यूज नहीं किया था, या कोई इस तरह का कोई भी मतलब बॉडी लोशन वगैरह जो भी मैंने बताया, तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। और अगर ऐसा कुछ भी नहीं है तो मैं आपको बता रही हूँ, बहुत ही कारगर चीज़ें हैं। आप अपने घर में थोड़ा सा नीम का पानी बना लीजिए। हालांकि और वीडियोज़ में भी मैंने बताया है नीम का पानी बनाना। आपको तीन लीटर पानी उबलने के लिए रखना है और उसमें लगभग आपको 500 ग्राम नीम की पत्तियां डालनी हैं। और कोशिश करिए वो नीम की पत्तियां बहुत बड़ी और कड़ी ना हो, वो छोटी सी नई पत्तियां, जैसे जो बहुत कोमल पत्तियां होती हैं, नई नई उगती हैं, उस टाइप की पत्तियां हों तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेंगी। तो उस टाइप की पत्तियां उसी तीन लीटर पानी में आप उबलने के लिए रख दीजिए और पहले एकदम तेज़ आंच पर एक उबाल आने दीजिए। उसके बाद में आंच को आप जितनी धीमी कर सकते हैं उतनी धीमी कर दीजिए। सॉरी। और बिल्कुल धीमी आंच के ऊपर इस पानी को इतनी देर पकने दीजिए जब तक कि वो पानी आधा ना हो जाए। जब वो पानी पकते पकते आधा हो जाए, यानी कि तीन से वो डेढ़ लीटर बचेगा, उस समय आपको आंच बंद कर देना है और उस पानी को ठंडा होने देना है। और जब वो पानी ठंडा हो जाएगा उसके बाद में आपको इस पानी को छान लेना है और किसी बोतल में भर के रख लेना है। अब बोतल में आपको इसलिए भरना है क्योंकि ये सारा पानी आपको एक बार में खर्च नहीं करना है, इसको आप स्टोर करके रख सकते हैं। लगभग दो दिन तक तो ये नीम का, क्योंकि नीम का पानी है, एंटीबैक्टीरियल होता है, ये दो दिन तक तो किसी भी कंडीशन में बाहर ही ख़राब नहीं होगा। आप इसको नॉर्मल टेम्परेचर में, रूम टेम्परेचर में कहीं भी रख सकते हैं। लेकिन अगर आपको एक हफ्ता या उससे ज़्यादा दिन के लिए स्टोर करना है तो आप इसको फ्रिज में रख दीजिए। और कोशिश हमेशा करिए कि जितना मैंने बताई है मात्रा, इससे अधिक मत बनाइए, क्योंकि एक हफ्ते से ज़्यादा इस तरह की कोई भी दवाइयाँ बना के नहीं रखनी चाहिए। तो इस पानी को आप रख लीजिए। अब आपको आगे क्या करना है, आगे आपको ये करना है, जो भी आपके शरीर में दाने, चकत्ते या छाले पड़ जाते हैं, नहाने से पहले उन दानों को आपको गुनगुने पानी से साफ़ करना है। तो पानी एक बाउल में गर्म कर लीजिए, उसमें आप बड़ा सा रुई का फाहा डाल दीजिए और उस रुई के फाहे से धीरे धीरे रगड़ के सारे दाने साफ़ करिए, फिर आप नहा लीजिए। और नहाने के बाद में आपको अपने गीले शरीर में ही फिटकरी मलनी है। अब आप सोच रहे होंगे नीम का पानी भी बताया और फिटकरी भी, जी हाँ, क्योंकि फिटकरी भी फिटकरी फिटकरी एक ऐसी चीज़ है जो कि हर तरह के इन्फेक्शन को काट देती है, उसके अलावा स्किन में चमक भी लाती है। तो अब फिटकरी और नीम दोनों आप कैसे यूज करेंगे, मैं यहाँ पर ये बता रही हूँ। आप सबसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि स्किप करके वीडियो देखने से कोई फ़ायदा नहीं होता। तो जब आप नहा लेंगी उस समय आपको गीले शरीर में ही नहाने के बाद में फिटकरी मल देना है। उसके बाद में कुछ समय के लिए बॉडी को ऐसे ही छोड़िए और जब लगभग पाँच मिनट हो जाएं तो जो भी शरीर का गीला पार्ट रह गया है उसको धीरे धीरे टॉवल से सुखाने की कोशिश करिए, बहुत रगड़ के मत पोंछिए। दो से चार मिनट रुकने के बाद में जब बॉडी आपकी सूख जाएगी, उसके दो से चार मिनट रुकने के बाद में या पंद्रह बीस मिनट तक आप कोई काम अगर आपका है तो आप पंद्रह बीस मिनट अपना कोई भी काम कर लीजिए। और पंद्रह बीस मिनट के बाद में जो आपने नीम का पानी बना के रखा है वो पानी आपको अपने बॉडी के हर एक उस पार्ट पे लगाना है जहाँ पर इस तरह की एलर्जी आपको होती है, दाने और छाले पड़ जाते हैं, चकत्ते पड़ जाते हैं।
और ये नीम का पानी अगर आप चाहें तो आप पूरे बॉडी पे लगा सकते हैं, क्योंकि इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, ये सिर्फ फ़ायदा करता है और स्किन में चमक भी लाता है। तो इसको भी आपको कैसे लगाना है, बस एक कटोरी में आप दो से चार चम्मच पानी निकाल लीजिए, मात्रा उस हिसाब से जैसे आपके बॉडी में कितने बॉडी में इंफेक्शन हुआ उस हिसाब से आप निकाल लीजिए कटोरी में पानी और एक रुई के फाहे से उसको लगाइए। और ऐसा नहीं कि इसको आपको एक ही बार बस लगा के छोड़ देना, आप नीम का पानी एक बार लगाइए, उसको सूखने के लिए दो चार मिनट का समय दीजिए। जैसे ही वो पानी सूखेगा आप दोबारा फिर से उसके ऊपर से पानी लगाइए नीम का। उसके बाद में उस पार्ट को आप ऐसे ही छोड़ दीजिए। अगर आप चाहें तो आधा घंटे के बाद में इसको गीले कपड़े से पोंछ सकते हैं या पानी से धो भी सकते हैं, या अगर नहीं धोएंगे तो भी इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। इतना आपको रोज़ करना है। इसके अलावा कोशिश करिए आप कि नॉर्मल साबुन से जिससे आप नहाते थे या नहाती हैं, नॉर्मल साबुन जो रोज़ के हमारे जैसे होते हैं, लक्स है, पॉन्ड्स है, जो भी साबुन होते हैं, इनको आप यूज मत करिए ऐसी स्थिति में जब आपके शरीर में एलर्जी होने लगी है। उसके लिए आप नीम का साबुन यूज करिए या और भी आते हैं, मेडिमैक्स आता है उसको यूज करिए। और खुजली के लिए एक आता है टिटमासॉल साबुन। तो टिटमासॉल साबुन हल्का सा पीले रंग का होता है, आप किसी भी मेडिकल स्टोर पे जाएंगे आपको टिटमासॉल साबुन मिल जाएगा और बहुत महंगा नहीं आता है, बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है, सभी लोग इसको ले सकते हैं। तो आप टिटमासॉल साबुन कोशिश करिए कि आप टिटमासॉल से ही नहाइए। और उसके बाद में जब ये सारी चीज़ें आप करेंगे बहुत आसानी से निश्चित ही एक हफ्ते के अंदर आपकी ये सारी एलर्जी ठीक हो जाएगी। और फिटकरी का तो बिल्कुल आप नियम बना लीजिए कि नहाने के बाद आपको फिटकरी रोज़ यूज करनी है। उसके अलावा मैं आपको एक tube बता देती हूँ, अगर इन सब चीज़ों के बाद भी आपको लग रहा है कि फ़ायदा नहीं हो रहा तो मैं आपको एक tube बता देती हूँ, क्योंकि वैसे तो इन चीज़ों से फ़ायदा निश्चित है, लेकिन अगर नहीं हो रहा तो इसका मतलब आपको कोई इंटरनल दिक्कत है या हार्मोन्स की कुछ खास प्रॉब्लम है जिसकी वजह से नहीं ठीक हो रहा। तो आप देखिए, ये एक मैं आपको बहुत पास से दिखाने की कोशिश कर रही हूँ। इस tube का नाम है halox. इसका नाम मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा tube. और ये tube भी बहुत महंगा नहीं है, लगभग ये सवा डेढ़ सौ रुपये का आएगा। और इसको आप हर एक उस जगह पर लगाइए जहाँ जहाँ आपको एलर्जी के ये दाने हो जाते हैं या चकत्ते पड़ जाते हैं। लेकिन उस प्रयोग को भी आपको करते रहना है, उसको आपको बंद नहीं करना है, क्योंकि वो बहुत ही अच्छा आयुर्वेदिक नुस्खा है, उसका किसी भी तरीके से कोई भी साइड इफ़ेक्ट कभी हो ही नहीं सकता। तो ये tube आपको लेनी है और आपको अपने बॉडी पार्ट के ऊपर लगाना है। इसको आप दो से तीन बार लगाएंगी तभी आपके सारे जो भी प्रॉब्लम्स हैं, दाने हैं, छाले पड़ जाते हैं, चकत्ते हैं, उनसे पानी निकलता है, जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो सारी आपके दो से तीन बार लगाने में एकदम क्लियर हो जाएंगी। उसके अलावा आपको अगर क्लियर हो जाएंगी, जैसे मैंने बोला ना कि दो से तीन बार में ख़त्म हो जाएगा, तो उसका मतलब ये नहीं है कि बस आपका एक बार में या तीन बार में लगाने से ठीक हो गया तो आपने छोड़ दिया। इसको आपको कम से कम वन मंथ तक ज़रूर लगाना होगा, ताकि अगर आपके बॉडी के अंदर किसी भी तरह के कोई भी जर्म्स रह गए हैं शेष, कोई भी बैक्टीरिया बचे हैं, तो इसके असर से बिल्कुल वो ख़त्म होते रहेंगे। उसके अलावा आप नीम का पानी लगातार यूज करते रहिए, फिटकरी का यूज करते रहिए, निश्चित आपको फ़ायदा होगा। और अगर इतनी कोशिश करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम दूर नहीं हो रही है तो जल्दी से जल्दी आप किसी स्किन डॉक्टर के पास जाइए और उनसे अपना ट्रीटमेंट कराइए। यानी कि आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है इंटरनल, जो कि डॉक्टर को ये देखने के बाद ही बता सकेगा, या फिर आप अपने पूरे लक्षण, पूरे सिम्टम्स अच्छे से लिख के भेजिए। आप उसमें पूरा डिटेल से लिखिए कि कोई चीज़ खाने से, किसी साबुन को लगाने से, किसी बॉडी लोशन या क्रीम को लगाने से आपको ऐसी प्रॉब्लम होती, तो उस हिसाब से मैं बताने का प्रयास करूँगी। और वैसे मैंने इस वीडियो में जो भी बताया है ये बहुत ही कारगर नुस्खा है, बिल्कुल आजमाया हुआ है, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं और बहुत सारे लोगों को इससे फ़ायदा हुआ है। आप इसको आजमाइए, आपको फ़ायदा लगे तो इस वीडियो को जितना हो सके जितना हो सके उतना शेयर करिए, ताकि जिन लोगों को ये प्रॉब्लम है सभी के पास ये वीडियो पहुंचे और सभी को फ़ायदा मिल सके। नमस्कार, धन्यवाद।